Hello everyone, this is Preeti. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल let's compete में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ जो कि रिलेटेड होंगे literaryterm से। उसमें हम डिस्कस करेंगे sonnet के बारे में, elegy, drama and short stories related ये एमसीक्यूज़ हैं। इंपॉर्टेंट है रीट के पॉइंट ऑफ व्यू से बिकॉज आपके सिलेबस में मेंशन है, तो इसलिए क्वेश्चन इस पे बनते हैं। sonnet, elegy और drama short stories में बहुत अच्छे से आपको पढ़ा चुकी हूँ, तो उन जो वीडियोज़ हैं उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप डिटेल स्टडी पहले करें, उसके बाद आप एमसीक्यूज़ पे फोकस करें। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, शुरू करते हैं। तो ये बेसिकली कंबाइंड एमसीक्यूज़ होंगे इन चारों टॉपिक से रिलेटेड। फिर मैं कोशिश करूँगी कि सिंगल सिंगल टॉपिक पे भी, अ, एमसीक्यूज़ ले पाऊँ। Question number 1 is a lyrical poem of 14 line is known as. देखिए 18 नहीं होगा, ये 14 होगा, टाइपिंग एरर है। तो 14 लाइनों की कविता को क्या कहते हैं? ऐसी कविता जो कि गाई जा सकती है, इसलिए इसको लिरिकल पोएम कहा है, ठीक है। तो ये lyrical poem of 14 line is known as sonnet, elegy, short story या drama. तो sonnet होती है 14 लाइन की कविता जो कि गाई जाती है, आपको ध्यान रखना है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, father of English sonnet is. Important है, कई बार पूछा जाता है कि इंग्लिश sonnet का फादर किसे कहा जाता है। आपके ऑप्शन है sir Thomas Wyatt, Shakespeare, Elizabeth या नन ऑफ द अबव। तो इसमें ध्यान आपको रखना है सर थॉमस विट को कहा जाता है फादर ऑफ इंग्लिश sonnet, ठीक है। ये आप ध्यान रखेंगे, हमेशा पूछा जाता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन जाता है कि इंग्लिश sonnet के फादर कौन है, तो सर थॉमस विट हैं इंग्लिश sonnet के फादर। चलिए question number 3 is octave and sestet are part of. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओक्टेव और सेस्टेट जो है किसका पार्ट होते हैं? पेट्रार्कन sonnet का पार्ट होते हैं, मॉडर्न sonnet का पार्ट होते हैं, नन ऑफ द अबव या फिर इनमें से कुछ नहीं, या ऑल ऑफ दीज। तो दोनों तो बिल्कुल नहीं होंगे, तो इसमें इन दोनों में से बेसिकली आपका आंसर होगा पेट्रार्कन sonnet या फिर मॉडर्न sonnet. तो octave and sestet basically Petrarchan sonnet के पार्ट होते हैं। ओक्टेव बेसिकली क्या होता है, जो स्टेंजा होता है, जो sonnet हमारी होती है वो बेसिकली 14 लाइनों की है, तो उसका डिवीजन होता है। जैसे कि आपकी इंग्लिश sonnet है वो अलग तरीके से डिवाइड होगी, पेट्रार्कन sonnet अलग तरीके से, शेक्सपियरियन sonnet अलग तरीके से, इस तरीके से ना। तो ओक्टेव में जो है 8 लाइनें होती हैं, उसको ओक्टेव कहते हैं, ठीक है। और 8 के बाद कितनी आपकी बची, 6 लाइन, उसको हम सेस्टेट कहते हैं, ठीक है। तो ओक्टेव 8 लाइनों का होता है और सेस्टेट 6 लाइनों का होता है। तो ओक्टेव एंड सेस्टेट पाए जाते हैं आपके पेट्रार्कन sonnet में, ये आपको ध्यान रखना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 1। चलिए next question, person who write drama is. Important है, ये क्वेश्चन रीट में पूछा भी गया है कि जो drama लिखते हैं उनको क्या कहते हैं। थोड़ा सा डिफरेंट है, देखो इसकी प्ले राइट आपको ध्यान रखना है, बिकॉज drama को आप प्ले भी कह देते हो, प्ले राइट होता है बेसिकली जो drama लिखते हैं। अब बात होती है स्पेलिंग की, कि स्पेलिंग क्या होती है प्ले राइट की। तो प्ले राइट की जो करेक्ट स्पेलिंग होगी वो ये होगी P L A Y W R I G S T, ठीक है। तो जो drama लिखते हैं उसको प्ले राइट कहते हैं, प्ले राइटर नहीं कहते हैं। प्ले राइट ये स्पेलिंग गलत है, नन ऑफ द अबव। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो प्ले राइट। तो इसकी स्पेलिंग पे आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है।
थोड़ी सी डिफरेंट स्पेलिंग होती है इसकी राइट की, इसके लिए, ठीक है। तो drama लिखने वाले लोगों को हम कहते हैं प्ले राइट। ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। नॉन डिडैक्टिक drama is, देखिए नॉन डिडैक्टिक drama बेसिकली ऐसा drama होता है जिससे कोई संदेश आपको नहीं मिलता। drama के कितने प्रकार होते हैं? कॉमेडी drama भी होता है, ट्रेजेडी drama भी होता है। तो नॉन डिडैक्टिक drama बेसिकली कौन सा होता है? ऐसा drama जिससे आपको कोई संदेश ना मिले, कोई शिक्षा ना मिले, ठीक है। तो ऐसा drama होता है basically comedy drama. Comedy drama को हम नॉन डिडैक्टिक drama कहते हैं, इससे कोई संदेश आपको नहीं मिलता है। जबकि जो ट्रेजेडी drama होता है उसको हम डिडैक्टिक drama कहते हैं, बिकॉज ट्रेजेडी drama के अंदर आपको कोई ना कोई हमेशा संदेश छुपा हुआ होता है, ठीक है। तो नॉन डिडैक्टिक drama है कॉमेडी drama, ये इंपॉर्टेंट है। ये सब मैं पढ़ा चुकी हूँ, तो आप एक बार लिंक देख लेना वीडियो डिस्क्रिप्शन में, आपको drama का, sonnet का, Elegy का लिंक मिल जाएगा, ताकि आपका जो कन्फ्यूजन है वो सारे दूर हो जाएँ। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। Elegy is known as, elegy को हम किस और नाम से जानते हैं? लेमेंटिंग पोएम कहा जाता है, सोरो सॉन्ग कहा जाता है, हैप्पी सॉन्ग कहा जाता है, या फिर ऑल ऑफ दिस। तो ऑल ऑफ दिस तो ऑप्शन में नहीं होगा। Elegy बेसिकली क्या है, एक पोएम ही होती है, शोक गीत इसको हिंदी में कहते हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो Elegy बेसिकली क्या होती है, लेमेंटिंग पोएम। लेमेंट, लेमेंट करने का मतलब ही होता है कि शोक करना, तो लेमेंटिंग पोएम का मतलब शोक गीत एक तरीके से आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो Elegy को कहते हैं लेमेंटिंग पोएम। ये ऐसा कैसा क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है आपके लिए। Question number seven is figure of speech used in elegy are. Elegy में कौन कौन से तरह के फिगर ऑफ स्पीच यूज होते हैं? उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और साथ ही हमें अपना फीडबैक प्लीज़ देते रहें कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन पूछा गया है कि Elegy जो होती है, लेमेंटिंग पोएम, जो एक तरीके का शोक गीत होता है, उसमें किस तरीके का फिगर ऑफ स्पीच यूज़ होते हैं, मतलब किस तरीके के अलंकार यूज़ होते हैं। हाइपरबल यूज़ होता है, एग्जाजरेशन यूज़ होता है, पर्सोनिफिकेशन यूज़ होता है, या ऑल ऑफ द अबव। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा all of the above. Hyperbole भी हम यूज़ करते हैं, एग्जाजरेशन भी यूज़ करते हैं, पर्सोनिफिकेशन भी यूज़ करते हैं। तीनों तरह के, के जो फिगर ऑफ स्पीच है वो यूज़ होते हैं Elegy में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Rhyme scheme of elegiac stanza is. Elegiac stanza में जो कौन सी राइम स्कीम फॉलो होती है, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि एलेजिक स्टेंजा क्या होता है। तो जो फर्स्ट फोर लाइनें होती हैं Elegy की, उसको कहा जाता है एलेजिक स्टेंजा। तो पूछा गया है कि एलेजिक स्टेंजा में जो है क्या राइम स्कीम फॉलो होती है। तो राइम स्कीम देखें आप, A B A B B B B A none of these या ए बी बी ए। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा A B A B. Rhyme scheme follow होती है। इसका मतलब ये होता है, देखो A B A B rhyme scheme का मतलब क्या है कि जो पहली और तीसरी लाइन है वो एक तरह का साउंड करेंगी, मतलब उनके लास्ट में कुछ ऐसा वर्ड होगा जो सेम ही साउंड करेंगे, और आपका सेकंड लाइन और फोर्थ लाइन है वो सेम साउंड करेंगी, ठीक है। तो इसीलिए जो कहा जाता है इसमें राइम स्कीम फॉलो होती है ए बी ए बी, आप ध्यान रखेंगे। राइम स्कीम इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जाते हैं हमेशा कि आपकी किस तरीके की राइम स्कीम sonnet में फॉलो होती है, एलेजिक स्टेंजा में कैसी होती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, Shakespearean sonnet consist of, Shakespearean जो sonnet होती है उसमें क्या होता है, तीन quatrain and one couplet, two quatrain and two couplet, none of these या फोर क्वाट्रेन। तो फोर क्वाट्रेन तो नहीं होगा बिकॉज एक क्वाट्रेन में बेसिकली चार लाइनें होती हैं, चार लाइनें मिलकर के एक क्वाट्रेन बनता है और sonnet होती है आपकी चौदह लाइनों की, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तो ऑप्शन में बिल्कुल नहीं है। चार क्वाट्रेन अगर आप मिलाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, four into four sixty nine हो जाएंगे, ये नहीं होगा, नन ऑफ दीज भी नहीं होगा। तो उसका जो करेक्ट आंसर होगा बेसिकली वो होगा आपका ऑप्शन नंबर वन। इसमें तीन क्वाट्रेन्स होते हैं शेक्सपियरियन sonnet में और वन कपलेट होती है। तीन क्वाट्रेन का मतलब एक क्वाट्रेन में चार लाइनें, तो तीन क्वाट्रेन मिला करके आपकी बारह लाइनें बन जाएगी और आपका एक कपलेट होती है, इसमें कपलेट में दो लाइनें होती है, तो टोटल आपकी मिलके हो गई चौदह लाइनें। तो आपका शेक्सपियरियन sonnet जो है कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। ये मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया हुआ है sonnet, अगर आप वीडियोस देखें sonnet की तो उससे आपको चीज़ें बहुत क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए question number ten is volta is, volta basically क्या होता है, turn in ninth line, turn in eighth line, turn in seventh line, turn in fifth line. देखिए sonnet के अंदर वोल्टा होता है, वोल्टा तो बेसिकली क्या होता है, turn in ninth line, ninth line में जो है टर्न लिया जाता है पोएट के द्वारा, तो उसी को हम वोल्टा कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है बहुत बार। वोल्टा क्या होता है, जो पोएट होता है जब वो sonnet लिख रहा होता है कि नाइन्थ लाइन में उसका मूड चेंज हो जाता है, ठीक है, आपका sonnet का, तो इसको हम कहते हैं turn in ninth line is known as volta. ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे literaryterm से रिलेटेड, और ये भी तो फिलहाल मैं दस दस क्वेश्चन की सीरीज़ लेके आ रही हूँ, तो ताकि आपको ज़्यादा एक साथ बर्डन ना पड़े। तो मैं कोशिश करूँगी कि sonnet के ऊपर अलग से एमसीक्यू लेके आऊँ, Elegy के ऊपर अलग से, ताकि चीज़ें आपके लिए और ज़्यादा, अ, बेनिफिशियल हों। बाकी किसी और टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, बाय बाय।